डिस्कस करेंगे वो आपका अधिगम से रिलेटेड होगा, यानी अधिगम के टॉपिक के हम क्वेश्चंस बनाएंगे। और अधिगम के टॉपिक के क्वेश्चंस अभी नीचे को यहाँ पर एक आपका पूरा टॉपिक ही अधिगम इसमें दिया है। अधिगम के सिद्धांत एवं उसका प्रभाव, अधिगम का अर्थ, अवधारणा और बच्चों का सिखाना और अभिप्रेरणा अधिगम, यानी अधिगम ज़्यादातर जगह पे इसमें आया है। अगर आप ऊपर साइड भी सिलेबस में देखें तो यहाँ पर अधिगमकर्ता के अभिलक्षण करके आपको ये टॉपिक दिख रहा होगा। और अगर आप नीचे साइड भी देखेंगे कम से कम तीन या चार बार इस अधिगम वर्ड का यूज़ इसके सिलेबस में किया गया है। यहाँ पर भी अधिगम की कठिनाई करके ये यहाँ पे टॉपिक आया है, यानी हमें अधिगम पे ज़्यादा फोकस करना है। और आज के इस वीडियो लेक्चर में हम अधिगम से ही रिलेटेड कुछ क्वेश्चन बनाएंगे, पाँच एम सी के होंगे डेली की तरह, और उनकी थोड़ा बहुत डिटेल एक्सप्लेनेशन मैं आपको दूंगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, दस आदमी मिलकर एक घोड़े को तालाब तक ले जा सकते हैं, लेकिन बीस आदमी मिलकर भी उसे पानी नहीं पिला सकते। उपयुक्त उदाहरण थॉर्नडाइक के किस नियम से संबंधित है? ऑप्शन है आपके पास अभ्यास का नियम, प्रभाव का नियम, तत्परता का नियम या बहुक्रिया का नियम। तो जो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री, यानी तत्परता का नियम इसका सही आंसर है। आपने थॉर्नडाइक के नियम पढ़े होंगे, आपको बताया कि थॉर्नडाइक एक व्यवहारवादी थे और व्यवहारवादी होने के साथ साथ एक ये पशु मनोवैज्ञानिक भी थे। और थॉर्नडाइक के बारे में एक बार और बता दूं, ये प्रथम शैक्षिक मनोवैज्ञानिक थे, प्रथम शैक्षिक मनोवैज्ञानिक थॉर्नडाइक को बोला जाता है। अब अगर मैं बात करूं इनके नियम की, तो आपको पता है कि थॉर्नडाइक ने दो प्रकार के नियम दिए सीखने के नियम। एक था मुख्य नियम और दूसरे थे गौण नियम। मुख्य नियम के अंदर आपके तीन नियम आते हैं और पांच गौण नियम आते हैं। उन तीन नियमों में जो आपके एक पहला नियम आता है जिसको हम लोग अभ्यास का नियम कहते हैं, और दूसरा नियम जो आता है प्रभाव का नियम, और जो तीसरा नियम आता है उसे हम कहते हैं तत्परता का नियम। ये तीनों नियम किस नियम के अंदर आते हैं? मुख्य नियम के अंदर आते हैं। तो इसमें जो तत्परता का नियम है उसमें ये उदाहरण फिट बैठता है, क्योंकि थॉर्नडाइक के कहना कहना था अगर आप घोड़े को तालाब तक तो ले जा सकते हैं बीस आदमी मिलकर, लेकिन उसको पानी नहीं पिला सकते। इसका क्या मतलब हुआ? जब तक घोड़ा खुद तत्पर नहीं होगा, जब तक घोड़ा खुद तैयार नहीं होगा, मानसिक रूप से वो तैयार नहीं होगा पानी पीने के लिए, तो आप उसको पानी नहीं पिला सकते हैं। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड की ओर। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, प्राणी अधिगम करने के लिए क्या करता है? ऑप्शन नंबर ए सहज क्रिया, अनुक्रिया, प्रतिक्रिया या इनमें से कोई नहीं। इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी यानी अनुक्रिया इसका सही आंसर है। अब मैं बात करूं अदर ऑप्शन की, सहज क्रिया क्या होती है? यानी जो क्रिया जन्मजात होती है, जैसे प्यास के काटते वक्त हमारे आंसुओं का निकल आना, ये सहज क्रिया है। अब ये अनुक्रिया क्या होती है? अनुक्रिया का मतलब हुआ विषय वस्तु के प्रति जो हम क्रिया करते हैं, इसका मतलब जो भी क्रिया हम उद्दीपक के प्रति करते हैं, अपने लक्ष्य के प्रति करते हैं, उसे ही हम अनुक्रिया कहते हैं। अगर मैं बात करूं प्रतिक्रिया की, तो प्रतिक्रिया का मतलब होता है क्रिया के बदले क्रिया करना। अगर आप सोए हुए हैं, अगर अचानक बल्ब जलता है तो आपकी आंखें भी उसके रिस्पॉन्स में खुलती हैं, तो ये होता है प्रतिक्रिया। अगर मैं बात करूं अनु अनुक्रिया की, तो अनुक्रिया को आप ये भी समझ सकते हैं कि जो क्रिया प्राणी उद्दीपक के प्रति कर रहा है, यानी अपने लक्ष्य के प्रति, लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए जो भी क्रिया किसी प्राणी के द्वारा की जाती है उसे हम अनुक्रिया कहते हैं। और प्राणी अधिगम करने के लिए यानी लर्निंग करने के लिए अक्सर अनुक्रिया का ही यूज़ करते हैं, क्योंकि ये इसे उद्दीपक को प्राप्त करने के लिए करते हैं और उद्दीपक को तब प्राप्त कर, करते हैं जब मैंने आपको बताया था कि तीन चीज़ें अधिगम के लिए बहुत ही ज़रूरी होती हैं। वो तीन चीज़ें कौन-कौन सी थी? एक तो था उनमें अनुभव, दूसरा था आपका प्रशिक्षण, और तीसरी जो चीज़ थी वो कौन सी चीज़ थी आप मुझे कमेंट में बताइए, क्योंकि मैंने आपको पिछले वीडियो लेक्चर में इस चीज़ के बारे में बताया है। बात हम करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की। क्वेश्चन नंबर थ्री आपके सामने है। इससे पहले आप इसे लाइक करना ना भूलें। जब भी आप इस वीडियो को देख रहे हैं, जैसे भी लिंक आप तक पहुंचा, लाइक करना ना भूलें, क्योंकि ये हमारे लिए एक मोटिवेशन का काम करता है और आपके द्वारा हमको केवल एक लाइक का प्रेस ही मिल सकता है। मुझे नहीं लगता कि लाइक प्रेस करने में आपको कोई दिक्कत होनी चाहिए। अगर आप नए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, इस बेल आइकन को दबाना आप मत भूलिए, क्योंकि ये series जारी रहेगी हर दूसरे दिन। तो चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की ओर। क्वेश्चन नंबर थर्ड आपके सामने है, थॉर्नडाइक ने किस नियम को प्रयोग व अनुप्रयोग दो भागों में विभाजित किया था? ऑप्शन नंबर ए आपके पास है प्रभाव का नियम, अभ्यास का नियम, तत्परता, तत्परता का नियम और प्रेरणा का नियम। इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी अभ्यास के नियम को थॉर्नडाइक ने प्रयोग व अनुप्रयोग दो भागों में विभाजित किया था और ये कब किया था? 1930 में किया था। मैंने अभी आपको बताया थॉर्नडाइक ने सीखने के दो नियम दिए, एक मुख्य नियम, दूसरा गौण नियम। मुख्य नियम के अंदर उसने तीन नियम दिए जो आपके सामने लिखे हैं, प्रभाव का नियम, अभ्यास का नियम और तत्परता का नियम। और गौण नियमों को अंदर उसने पांच नियम दिए, जिनको क्रमशः एक तो बहुक्रिया का नियम, दूसरा आंशिक क्रिया का नियम, तीसरा मनोवृत्ति का नियम, चौथा सादृश्यता का नियम और पांचवा साहचर्य का नियम बोला जाता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। कौन सा अधिगम शैशवावस्था में अधिक होता है? ऑप्शन है आपके पास गामक अधिगम, प्रतिबोधनात्मक अधिगम, संकल्पनात्मक अधिगम और अनियमित अधिगम। तो जो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, यानी गामक अधिगम शैशवावस्था में सबसे अधिक होता है। अभी गामक का मतलब होता है शारीरिक अधिगम, यानी बच्चा क्रियाओं के द्वारा या दूसरे को देख के या चीज़ों को पकड़ के चीज़ों को सीखता है। तो ये अधिगम ज़्यादातर शैशवावस्था में होता है, क्योंकि शैशवावस्था में बच्चा शारीरिक क्रियाओं के द्वारा ही सीखता है, जैसे अपने नाक को टच करना, किसी पेन को पकड़ना, पेंसिल से पकड़ना, उसी के द्वारा उसका अधिगम होता है। इसलिए कहा जाता है कि गामक का मतलब होता है शारीरिक, शारीरिक अधिगम शैशवावस्था में सबसे अधिक होता है। बात अगर करूं मैं अदर ऑप्शन की, जैसे यहाँ पे दिया है प्रतिबोधनात्मक अधिगम। प्रतिबोधनात्मक का मतलब होता है यानी कॉन्सेप्ट के थ्रू सीखना। अब प्रतिबोधनात्मक अधिगम कोई भी बालक कब करेगा? जब वो पूरी तरह मैच्योर होगा या वो जब वो इस लायक हो जाएगा कि वो चीज़ों को समझ सके। अगर हम बात करूँ प्रतिबोधनात्मक अधिगम की, तो प्रतिबोधनात्मक अधिगम जो सबसे अधिक होता है वो कौन से काल में होता है? बाल्यकाल में होता है, या मैं कहूँ कि बाल्यावस्था में प्रतिबोधनात्मक अधिगम सबसे अधिक होता है, क्योंकि इसमें क्या होता है, मस्तिष्क में बालक के बिंब बनने लग जाते हैं, कॉन्सेप्ट बनने लग जाते हैं, इमेजिन बालक हो जाता है।
अब अगर हम बात करूँ ऑप्शन नंबर सी यानी संकल्पनात्मक अधिगम, तो संकल्पनात्मक अधिगम का मतलब, संकल्प का मतलब संकल्पना से है, यानी बच्चा किसी चीज़ को सोचने यहाँ पे लग जाता है, अंडरस्टैंडिंग किसी भी चीज़ की बच्चा डेवलप कर लेता है, तो ये कौन सी एज में होगा, यानी किशोरावस्था में होगा। और अनियमित अधिगम नाम की कोई चीज़ ही नहीं होती है, ये आपको कंफ्यूज करने के लिए यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चिंता का वह स्तर जो छात्र को सीखने के लिए तैयार करता है वह है, यानी ऑप्शन नंबर ए आपको दिया गया है। एक मिनट लर्नर्स, चिंता ना होना, अत्यधिक चिंता, सामान्य चिंता और अधिगम का चिंता से कोई संबंध नहीं है। तो जिसका सही आंसर है सामान्य चिंता, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है। चिंता का वह स्तर जो छात्र को सीखने के लिए तैयार करता है, यानी अगर छात्र को थोड़ा बहुत चिंता होगी तभी वो सीखने के लिए तैयार होगा, और चिंता ही अगर किसी चीज़ की नहीं होगी तो मतलब ही नहीं होता किसी चीज़ को सीखने का, क्योंकि कोई ना कोई ध्येय, कोई ना कोई उद्दीपक, कोई ना कोई स्टिमुलस या कोई ना कोई एम बालक का जरूर होना चाहिए। अत्यधिक चिंता भी बालक को डिप्रेशन की ओर ले जाती है और ये बहुत गलत चीज़ होती है, तो ये नेगेटिव ऑप्शन हुआ। अधिगम का चिंता से कोई संबंध नहीं है, ये बिल्कुल सही ऑप्शन है कि अधिगम का चिंता से कोई संबंध नहीं होता है। लेकिन अगर मैं बात करूँ सामान्य चिंता की, यानी सीखने के लिए बच्चे को चिंता का होना बहुत ज़रूरी होता है। तो लर्नर्स, आज की वीडियो में ये पांच क्वेश्चन ही रहेंगे। नेक्स्ट वीडियो में मैं फिर से पांच क्वेश्चन के साथ मिलूंगा जो कि उत्तराखंड एलटी और लेक्चरर के सिलेबस के अकॉर्डिंग होंगे। आप इसे लाइक प्रेस करना ना भूलें और इसमें क्या कमी रहेगी आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, और किस चीज़ में मुझे वीडियोस और बनानी चाहिए वो भी आप मुझे सजेशन दें। सिलेबस के अकॉर्डिंग ही यहाँ पे चीज़ें कराई जाएंगी। और ध्यान रखिएगा लर्नर्स, तीस मार्क्स का उत्तराखंड एलटी एग्जाम में पूछा जाता है और ये तीस मार्क्स की PEDAGOGY, child psychology बहुत मायने रखती है आपकी मेरिट में। सेवेंटी मार्क्स का आपका मेन पेपर और थर्टी मार्क्स की child psychology पूछी जाती है। तो चलिए आज की वीडियो में इतना ही। आज की वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।